क्या कर रहे हो? पेपर पढ़ रहे हो? न्यूज़पेपर? क्या है आज की न्यूज़ में? टीटू है न्यूज़ में आज के। क्या है आज के पेपर में? क्या निकला है? टीटू निकला है। और क्या निकला है? क्या कर रहे हो? टीटू है। अब बाबू कहाँ है?
हाय गाइस, मैं हूँ Shikha and welcome back to my YouTube channel. तो ये जो पेड़ आप देख रहे हो कट रहा है, वो हम लोगों ने मन से तो नहीं कटवाया, मतलब बहुत उसके साथ मुश्किल हो गई थी। यहाँ पे बगल में एक तार है, तो जो बंदर है ना, मंकी, वो बहुत ज़्यादा झूलते थे इस पर और तार जो है वो शॉर्ट हो गया था। मंकी एक गिर भी गया था, मतलब उसको करंट वगैरह लग गया था और बहुत सारी चीज़ें हो गई थी। ये पेड़ की डालें जो हैं कई सारी उन लोगों ने कूद कूद के तोड़ भी दी थी और मतलब ये सारी काफ़ी चीज़ें हो गई थी। तो
इनके ताई बेडरूम में आवत है।
A for, B for, C for, D for, E for, F for, fish, G for grapes, grapes, H for, H for, I for, आता ही नहीं है।
तो गाइज़ मैं आप लोगों से अपना morning to night routine share कर रही हूँ। तो ये मैं क्या कर रही हूँ पता है, मैं अपने कैमरे में झांक के देख रही हूँ कि रिकॉर्डिंग हो रही है कि नहीं, because sometimes ऐसा होता है, मतलब समटाइम्स क्या काफ़ी बार ऐसा होता है कि हम लोग चला देते हैं बट मतलब नहीं चलाते हैं और सारा काम करते रहते हैं, तो बहुत सारे क्लिप्स जो हैं इसमें मिस हो जाते हैं। तो मैंने सोचा अब तो मैं ऐसे ही देखने लगी और मैंने ये जो है वो कट नहीं किया, थोड़ा फ़नी लगा मुझे। और ये सकपैता बना है, तो अभी मैंने इस दाल को इसमें मिक्स नहीं किया, एक्चुअली घोटा नहीं है चम्मच से, मुझे घोट लेना चाहिए था कुकर में ही, बट मैंने घोटा नहीं, मेरा दिमाग पता नहीं कहाँ था, भगवान जाने। तो उसके बाद अब इसी कुकर में ना चावल डालेंगे और ये मोस्टली इंडियंस के यहाँ होता ही है कि दाल बनने के बाद तो कुकर धुलते नहीं है, मतलब उसको अच्छे से खंगाल के उसी में चावल जो है डाल दिया जाता है।
तो सेम वैसा मैं भी कर रही हूँ। और सुबह के खाने में बनता है दाल चावल सब्जी रोटी। तो दाल तो सकपैते की बन गई और वो पालक की है। पालक मतलब दाल बहुत अच्छी लगती है सकपैता, बट मेरे को सबसे ज़्यादा वो बथुआ का होता है ना, उसमें जो एक टेस्ट होता है वो माइंड ब्लोइंग होता है। और तो यहाँ मैंने चावल चढ़ा दिया है, अब मैं आटा जो है वो गूंद रही हूँ। तो हम लोग बोलते हैं ना कि दाल चावल सब्जी रोटी, तो वो जो क्रम है ना वो शायद इसीलिए है क्योंकि चावल अगर आप चढ़ा दोगे वो सीटी जो है खुलेगी, तब तक आप रोटी बना लोगे। और रोटी एक एक दो दो सेकनी होती है तो उसमें आदमी खा लेता है, मतलब ऐसा नहीं है कि घर से बाहर कोई बिना खाए निकल जाए।
तो ये आटा मैंने सेट करके रख दिया है, ये पुराना आटा है, ये थोड़ी देर फूलेगा ना, मतलब रेस्ट करने के लिए रखा है, फूलेगा तो इसको एक बार और मैं थोड़ा मलूंगी।
और ये है मिर्चे का अचार जो बनाया हुआ है घर में। ये कल की सब्जी बची थी इतनी, सबको बहुत पसंद आई थी। ये रोटी बची है बासी, वो मैं खा लूँगी, उसमें कुछ नहीं है, उसमें आटा था वो निकाला। ये है दाल बन गई है सपैता, ये चावल चढ़ गया है। अभी ये आलू छीले रखे हैं, अभी सब्जी छौंकती हूँ फिर मैं रोटी बनाती हूँ।
वहाँ क्यों गए हो, इधर आओ, पूजा कर लो, पूजा कर लो, पैर छू लो, पैर छू लो।
तो गाइज़ welcome once again. तो ये है मेरा लुक स्वेटर के बिना। और सुबह जैसे कि मैंने स्वेटर पहन रखा था, स्वेटर मेरा जो था वो ज़ारा का था, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। उसका कलर थोड़ा सा फेड हो गया बट उसमें एक भी मतलब लिंट्स नहीं आए और काफ़ी अच्छा लगता है। अभी मैं बनाने वाली हूँ पकौड़ी, जो कि 5 मिनट में सिर्फ बन जाती है अगर आपकी थोड़ी सी प्रिपरेशन हो गई हो। लाइक आपने गोभी की पकौड़ी बनाने वाली हूँ तो गोभी वगैरह कटी हो तो सिर्फ 5 मिनट में ये बनेगा। घोल बहुत जल्दी बन जाएगा। यहाँ मैंने 1 कटोरी चावल का और 1.5 कटोरी मैंने बेसन का लिया है। फिर उसमें आप डाल दो जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दो। और आपको थोड़ा ज़्यादा कड़वा खाना हो तो आप मिर्च को कूट के या फिर उसका पेस्ट वगैरह डाल सकते हो, गार्लिक का पेस्ट डाल सकते हो, उससे टेस्ट जो है इन्हेंस हो जाता है। मैंने फ़िलहाल यहाँ पे नहीं ऐड किया। और साथ में हाँ नमक भी डालिएगा, वो मत भूलिएगा। तो मुझे इसको थोड़ा सा मतलब पतला ही रखना है, इतना पतला रखना चाहिए, रखना है जितना कि आसानी से ये गोभी जो है हमारी वो कोट हो जाए। और गोभी को कोट करके ही हमें डालना है। तो ये सेकंड टाइम है जब मैं गोभी का बना रही हूँ, मैंने पहले कभी खाया नहीं था गोभी का स्पेशली। तो देखिए किस तरीके की कंसिस्टेंसी है। तो यहाँ मेरा तेल जो है वो काफ़ी गर्म हो चुका है और ये रिफाइंड ऑयल है, बराबर बार बार यूज़ करते रहते हैं, इसलिए थोड़े से आपको गंदे दिख रहे होंगे। और मेरी थोड़ी सी आदत भी है कि मैं छोटा सा टुकड़ा डाल के देखती हूँ कि तेल मेरा प्रिपेयर है कि नहीं।
तो बस इसी तरह अब मैं धीरे धीरे करके अपने सारे पकौड़े जो है तल लूँगी। और गोभी मुझे थोड़ी सी कम लगी थी, ये एक गोभी है और फैमिली साइज़ चूँकि बड़ी है तो थोड़ी सी कम मुझे लगी, तो मैंने यहाँ पे 2 पोटैटो जो हैं वो भी काटे हुए हैं, हाथ से काटे थे, वो ज़्यादा कुछ खास कटा नहीं। और अगर आप चिप्स कटर से काटते हो ना तो फिर उससे बहुत ज़्यादा अच्छा कट जाएगा, इवनली कटेगा। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पकौड़े कैसे दिख रहे हैं और ये कुछ चिकन लॉलीपॉप टाइप का लग रहा है अगर बड़ी बड़ी गोभियाँ मतलब स्टेम्स होती तो। तो यहाँ पे मैंने छोटी सी कटोरी रखी है उसमें चटनी रखने के लिए, और चटनी के साथ बहुत अच्छा लगता है ये पकौड़ी। और ये कटोरी मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो आप देख रहे हो कितने क्रिस्पी, कितने टेस्टी दिख रहे हैं। और ये आलू वाला जो मैंने बनाया है वो है तो बहुत मतलब क्रंची है। और जैसे मैंने बोला था टाइटल में कि मेरी सासू माँ के रोज़ रोज़ नए नए शौक़ होते हैं, तो आज ये शौक़ है कि उन्हें कुल्हड़ में पीना है चाय। और एक कुल्हड़ रखी थी तो उसको मैंने धुल के अच्छे से उनको चाय दे दिया था। हालांकि कुल्हड़ से में चाय पीने का अपना एक अलग मज़ा है। और पता है जीभ चिपकती है तो उसके लिए पता है क्या किया जाता है, जीभ से एक तरफ थोड़ा सा उसे भिगो लेते हैं और उसी साइड से पीते हैं, तो जीभ चिपकने वाली प्रॉब्लम नहीं होती है। और अब नाइट हो गई है, नाइट में मैंने मटर पनीर बनाई थी। तो गाइज़ ये था मेरा वीडियो, I hope आप लोग को अच्छा लगेगा। अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए guys bye, take care and wish you a very happy Diwali.